राजस्थान हाईकोर्ट ने पीटीआई भर्ती दो हज़ार बाईस में याचिकाकर्ता को दस्तावेज सत्यापन के लिए बुलाने के साथ ही राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड और शिक्षा विभाग से नोटिस जारी कर जवाब मांगा है। हाईकोर्ट ने भर्ती में प्रथम पेपर और द्वितीय पेपर की उत्तर कुंजी को चुनौती देने वाली याचिका पर सुनवाई करते हुए यह आदेश दिया है। न्यायाधीश सुदेश बंसल ने कैलाश सांखला और अन्य की याचिका पर यह आदेश दिया। आपको बता दें कि याचिका में अधिवक्ता राम प्रताप सैनी ने कोर्ट को बताया है। इसमें बताया गया कि याचिकाकर्ता ने पीटीआई भर्ती परीक्षा दो हज़ार बाईस में हिस्सा लिया। बोर्ड ने सोलह जून को कुल पांच हज़ार पांच सौ छियालीस शारीरिक शिक्षा अध्यापक के पद का विज्ञापन जारी किया था। पच्चीस सितंबर को परीक्षा हुई थी, जिसकी प्रथम उत्तर कुंजी ग्यारह अक्टूबर को जारी की गई थी। इसके बाद फाइनल उत्तर कुंजी इक्कीस अक्टूबर को जारी की गई, जिसके अनुसार याचिकाकर्ता के प्रथम पेपर में जो तेरह उत्तर सही थे उनका उत्तर बदल दिया गया, कुछ को डिलीट कर दिया गया। ऐसे ही द्वितीय पेपर में भी बीस प्रश्न के उत्तर बदल दिए गए, साथ ही कुछ प्रश्न हटा दिए गए, जिसके कारण याचिकाकर्ता चयन से वंचित रह गया। कोर्ट को उन्होंने बताया कि यदि वे उत्तर डिलीट नहीं होते तो प्रार्थी का चयन हो जाता। इस प्रकार की लापरवाही को लेकर कोर्ट ने भी चेताया है और सीधे तौर पर जवाब मांगा है कि आखिरकार नौकरी ना मिलने का कारण क्या है, जवाब दें। पत्रिका के डिजिटल प्लेटफॉर्म के लिए मैं आपके साथ कृपा शंकर।